The law of savings यानी बचत का नियम। और ये नियम कहता है कि financial freedom comes to the person who saves ten percent or more of his income throughout his lifetime, जिसका मतलब है कि जो भी पर्सन अपनी आमदनी का कम से कम 10% हिस्सा अपने पूरे जीवन बचत करके अलग रखता है, वो व्यक्ति निश्चित तौर पर Financial freedom हासिल कर पाता है। और दूसरी तरफ जो लोग ऐसा नहीं करते, चाहे उनकी आमदनी कितनी भी ज़्यादा हो, लेकिन वो अगर रेगुलर डिसिप्लिन मैनर में Savings नहीं करते हैं, बचत नहीं करते हैं, उनके लिए Financial freedom हासिल कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। क्योंकि अगर आप चाहे जितना भी पैसे कमाएं, आपकी आमदनी चाहे जितनी भी ज़्यादा हो, लेकिन अगर आप बचत रेगुलर नहीं कर पा रहे हैं, अगर आपके अंदर बचत की हैबिट नहीं है, तो आप सारे कमाए हुए पैसे आज नहीं तो कल खर्च कर देंगे। और आपके खर्च करने की आदत अगर ज़्यादा रही तो आप उस खर्च को पूरा करने के लिए आप अलग-अलग लोन्स भी लेंगे। और इस तरह से आप देखेंगे कि जिन लोगों में भी बचत की हैबिट नहीं है, तो भले ही उनकी आमदनी कितनी भी ज़्यादा हो, लेकिन उनका अकाउंट अक्सर खाली ही रहता है, क्योंकि वे सारे कमाए हुए पैसे आज नहीं तो कल खर्च कर डालते हैं अपने खर्च करने की आदत की वजह से। वहीं दूसरी तरफ जिन लोगों के अंदर ये हैबिट है, ये आदत है, ये डिसिप्लिन मेंटेन करते हैं कि वे भले ही चाहे जितना भी कमाएंगे, उनकी आमदनी चाहे जितनी भी कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन अगर वो इस आदत को डेवलप करते हैं कि वे कम से कम 10% अपनी आमदनी का एक हिस्सा ज़रूर बचत करेंगे, तो वे लोग अगर ऐसा लंबे समय तक करते हैं तो उनके पास एक अच्छी खासी पूंजी, एक अच्छा खासा वेल्थ क्रिएट हो जाता है और जिसकी हेल्प से वे Financial freedom हासिल कर पाते हैं। दोस्तों, बचत का ये नियम हमें बताता है कि वास्तव में बचत करना एक हैबिट है और हैबिट मेन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम सभी आदतन बहुत सारे काम करते हैं। तो अगर हमारे अंदर हैबिट है कि हम रेगुलर बचत करने लगते हैं तो ऑटोमेटिकली हमारे पास एक्स्ट्रा पैसे ज़रूर हमेशा होते हैं और उन एक्स्ट्रा पैसों का अगर हम सही तरह से यूज़ किए तो हमें कुछ ऐसे मौके मिलते हैं जहाँ पे वे हमारे एक्स्ट्रा बचत के पैसे अगर निवेश कर दिए जाए तो हमें और ज़्यादा लाभ कमाने का मौका मिल पाता है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम बचत रेगुलर नहीं करते हैं तो अगर हमारे पास कुछ अच्छे मौके आते भी हैं निवेश के, तो हम वहाँ पे निवेश नहीं कर पाएंगे, उस निवेश के लाभ का मौका जो है वो गंवा देंगे, क्योंकि हमारे पास एक्स्ट्रा पैसे पड़े नहीं होते हैं। तो बचत करने वालों में और बचत नहीं करने वालों में ये सबसे बड़ा एक फ़र्क होता है कि बचत करने वाले लोग अलग-अलग निवेश के मौक़ों का फ़ायदा उठा सकते हैं और जो लोग रेगुलर बचत नहीं करते हैं पैसों की, वे ज़्यादातर अच्छे निवेश के मौके गंवा देते हैं। और इससे भी भारी नुकसान वे ये करते हैं कि जब वे रेगुलर बचत की आदत उनके अंदर नहीं होती है तो वे चाहे जितना भी पैसा कमाए, उनकी आमदनी चाहे जितनी भी बढ़ जाए, वे अपने खर्चों को भी बढ़ा लेते हैं और अलग-अलग खर्चों को पूरा करने के लिए वे अपने आप को क्रेडिट कार्ड बिल्स, ईएमआई या फिर लोन्स के ट्रैप में भी फंसा लेते हैं। वहीं दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो लोग रेगुलर बचत करते हैं, जिनके अंदर हैबिट है कि वो अपनी आमदनी का एक हिस्सा हर महीने बचत करते ही करते हैं, तो उनके पास हमेशा एक एक्स्ट्रा फंड जरूर होता है और बचत किए गए एक्स्ट्रा फंड से या फिर जो भी इमरजेंसी फंड वे बनाते हैं, तो उस इमरजेंसी फंड और उस एक्स्ट्रा फंड की हेल्प से वे अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम को सही तरह से हैंडल कर पाते हैं और अपने आप को लोन ट्रैप में फंसने से बचा पाते हैं। अदरवाइज अगर उनके पास भी एक्स्ट्रा फंड नहीं होते, इमरजेंसी फंड नहीं होता, तो वे भी लोन ट्रैप में फंस सकते थे। तो इस तरह आप देखेंगे कि रेगुलर बचत करने के दो बहुत बड़े फायदे हैं। पहला ये है कि आप लोन ट्रैप में फंसने से बच जाते हैं और दूसरा ये है कि आप अलग-अलग समय पर इन्वेस्टमेंट के मिलने वाले कुछ अच्छे मौकों का पूरा लाभ उठा पाते हैं क्योंकि आपके पास एक्स्ट्रा फंड होता है। तो दोस्तों, इस तरह से आप देखेंगे कि बचत की आदत अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये कहा जा सकता है कि बचत की आदत वास्तव में हमारे फाइनेंशियली सक्सेसफुल या फिर Financial freedom हासिल करने का एक आधार है, एक बेस है और इस आदत के बिना हम Financial freedom हासिल कर पाए ऐसा पॉसिबल भी नहीं है। तो दोस्तों, अगर आप इस नियम के इम्पोर्टेंस को समझ पा रहे हैं तो आज से ही कसम खा लीजिए और आपकी जो भी इनकम हो, थोड़े कम हो या ज़्यादा हो, इससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, बट जो भी इनकम है उस इनकम का कम से कम दस परसेंट हिस्सा आप ज़रूर अलग एक अकाउंट में मेंटेन करिए, बचत करिए और उस पैसे को बिल्कुल भी मत छेड़िए और उसे सिर्फ कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट के मौक़ों के ही लिए रखिए और अगर इन्वेस्टमेंट के मौके मिलते हैं तो उसका यूज करिए, अदरवाइज उसको वैसे ही पड़े रहने दीजिए। वहाँ पे अगर आप नॉर्मल छोटे मोटे फिक्स्ड डिपॉजिट में भी रखते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वहाँ पे रख सकते हैं, बट वो पैसा सुरक्षित होना चाहिए और उस पैसे के ऊपर आपको कोई भी खर्चे का प्लान नहीं करना चाहिए क्योंकि वही पैसा आपको वास्तव में फाइनेंशियली सक्सेसफुल बना सकता है और आपको Financial freedom दिला सकता है। और दोस्तों, यहाँ पर मिस्टर brian tracy हमें एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट याद दिलाते हैं कि अगर आप रेगुलर बचत करना चाहते हैं तो आपको the richest man in Babylon इस बुक में बताए गए सबसे एक खास प्रिंसिपल जो है पे योरसेल्फ फर्स्ट, इस रूल को फॉलो करना होगा। मतलब अगर आप रेगुलर बचत करना चाहते हैं तो सबसे पहले जैसे ही आपको कोई इनकम मिलती है, चाहे वो हर महीने मिलने वाली सैलरी हो या कोई भी दूसरा इनकम हो, जैसे ही आपके पास पैसे आते हैं, आपके अकाउंट में क्रेडिट होता है, तो वहाँ से आपको कम से कम दस परसेंट अमाउंट सबसे पहले अलग दूसरे अकाउंट में रख देना है जो कि आपका बचत का अकाउंट होगा, और बाकी जो नाइन्टी परसेंट बचेगा उस पैसे से आपको अपने सभी दूसरे खर्चे पूरे करने हैं। और इसके अलावा अगर आप कर्ज में हैं पहले से ही तो हो सकता है कि आपके लिए दस परसेंट भी बचत कर पाना काफ़ी मुश्किल हो, बट अगर आप कर्ज में नहीं हैं तो आप बहुत आराम से दस परसेंट बचत कर सकते हैं और अगर इससे ज़्यादा कर सकते हैं तो ये और भी बहुत अच्छी बात है, बट कम से कम दस परसेंट आप बचत ज़रूर करें। और अगर आप कर्ज में हैं तो भी इस आदत को डेवलप करने के लिए आप एक परसेंट हिस्सा तो ज़रूर बचत कर ही सकते हैं, बाकी आप अपने कर्ज को निपटाने के लिए ज़रूर यूज़ करें। और दोस्तों, मिस्टर brian tracy दूसरा पॉइंट ये समझाते हैं कि अगर आप बचत करते हैं तो उस बचत के पैसे को बस यूँ ही नहीं रखना है, तो बेहतर ये है कि उस पैसे को किसी ऐसी जगह पर निवेश करें जहाँ पे आपको टैक्स का लाभ भी मिलता हो और आप उस पैसे से कुछ एक्स्ट्रा पैसे भी कमा सकते हो। बट ध्यान रखें कि कभी भी उस पैसे पे एक्स्ट्रा रिस्क तो बिल्कुल भी ना ले। हाँ, अगर आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है कि कहाँ पे निवेश करें तो उस पैसे को यूं ही नॉर्मल फिक्स्ड डिपॉजिट में भी रख सकते हैं, बट उस एक्स्ट्रा पैसे जो आप बचत करेंगे उस पर आपको रिस्क लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप निवेश को समझते हैं तो ही निवेश करिए, अदरवाइज़ यूं ही किसी के बताने से और किसी और के बहकावे में आकर आपके अगर पास अगर कुछ एक्स्ट्रा पैसे पड़े हैं तो उसे और ज़्यादा पैसे बनाने के चक्कर में लालच में ना पड़े, लालच से बचें और आप उस एक्स्ट्रा पैसे को सिर्फ बचत के तौर पे ही रखें और साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट के बारे में सीखते रहें ताकि आपको दूसरे इन्वेस्टमेंट के मौके नज़र आ सकें। दोस्तों, हो सकता है कि शुरुआत में अगर आप 10% अपनी आमदनी का हिस्सा बचत करते हैं तो वो कुछ बहुत ज़्यादा नहीं दिखेगा, लेकिन अगर आप ऐसा रेगुलर करते हैं तो कुछ महीनों बाद, कुछ सालों बाद आप देखेंगे कि आपके पास एक अच्छा खासा एक्स्ट्रा अमाउंट क्रिएट हो गया है बिना किसी निवेश के भी। और अगर आप वहाँ पे कुछ सुरक्षित निवेश करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके पास और ज़्यादा एक्स्ट्रा फंड हो गए हैं। जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि बचत करने के अपने आप में दो बहुत सारे इंपॉर्टेंट फ़ायदे यही है कि आप लोन ट्रैप में फंसने से बचते हैं, आपके पास एक्स्ट्रा फंड होता है और दूसरी तरफ आप वहाँ पे कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट के मौके मिलते हैं तो उसका लाभ भी उठा पाते हैं। तो इन बातों का ज़रूर ध्यान रखिए और रेगुलर बचत ज़रूर करिए। और बचत करने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप जैसे ही इनकम हो उस इनकम से जो बचत का अमाउंट है वो पहले दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दें और बाकी पैसे से आप अपने खर्चों को पूरा करें। इन सभी के बारे में मैंने पहले वीडियोस बनाए हुए हैं, तो बचत करने के जो भी वीडियोस हैं उनका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, उसे देखिए, समझिए। और अगर आपने अभी तक बचत की शुरुआत नहीं की है तो मैं आपसे बस यही कहूँगा कि जितना जल्द हो सके बचत की शुरुआत ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों, आई होप कि आपको ये जो नियम था the law of saving यानी बचत का नियम ज़रूर पसंद आया होगा और ये वीडियो आपको ज़रूर काम का लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए, कंजूसी ना करिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए ताकि आप हमारे आने वाले वीडियोज़ का अपडेट्स तुरंत पा सकें। और अगर आप इस नियम का पीडीएफ कॉपी डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। आप इस नियम की समरी का पीडीएफ कॉपी टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।